हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark Go फ़ोन में आप लोग incoming call flashlight को कैसे इनेबल कर सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark Go फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको incoming call flashlight को on करना है, मतलब यहाँ पर जो है आप लोग चाहते हो कि जब भी आपके फ़ोन में किसी का कॉल आए तो आपका जो है कैमरा का फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होने लगे, ताकि ताकि जो है आपको पता चल जाए। मान लीजिए आपके फ़ोन में किसी का कॉल आ रहा है, आपका जो स्क्रीन है वो कुछ इस तरीके से ऑफ है, तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा गाइस कि आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है। तो अगर आप लोग जो incoming call flashlight को इनेबल कर दोगे तो आपका जो फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होने लगेगा। तो अगर आपको भी ये फीचर को यूज़ करना है guys, incoming call flashlight को इनेबल करना है, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Incoming call flashlight को इनेबल करने के लिए आपको सबसे पहले जो है फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, जिससे आप लोग कॉल करते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो है आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन होगा गाइस सबसे ऊपर में फ्लैश फॉर कॉल का, तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ भी देख सकते हैं flash will alert continuously when locked, मतलब जब भी आपका जो स्क्रीन है वो लॉक होगा और आपका जो फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होने लगेगा अगर कॉल आएगा। तो इस ऑप्शन को यहाँ पर से on कर देना है। ऑन करते ही अभी जो है आपके फ़ोन में incoming call flashlight on हो चुका है। तो अभी आप लोग एक बार चेक कर सकते हो गाइस, आपका जो फ्लैश लाइट है वो ज़रूर से ब्लिंक होने लगेगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Tecno Spark Go फ़ोन में incoming call flashlight को इनेबल कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।